हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना चैनल Nightingale nursing academy में। आज मैं आपको राजस्थान के जो सीएचओ के लिए वैकेंसी निकला है उसके बारे में पूरा डिटेल बताने वाली हूँ। इससे पहले मैं जो वीडियो बनाई थी उसमें सिर्फ मैं बताई थी कि वैकेंसी निकला है करके और कितना पोस्ट है करके, और इसके पूरे डिटेल के बारे में नहीं आई थी, तो अभी ये अपडेट हुआ है, ठीक है। तो इसके बारे में पूरे डिटेल बताने वाली हूँ कि कितने पोस्ट हैं, कितने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और इसके लिए फ़ी कितना लगेगा और बहुत सारी चीज़ बताने वाली हूँ। तो बने रहिए एंड तक मेरी वीडियो के साथ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जितने भी मैं यहाँ वीडियो डालूँ आप तक पहुँचता रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि डिटेल एडवर्टाइजमेंट दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे recruitment of contractual post of the community health officer of position under the national health mission के तहत ये न्यू आया है, देख सकते हैं यहाँ पर रेड रेड दिख रहा है। यहाँ पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पे ये डाउनलोड हो गया, ये ओपन हो गया। तो यहाँ पे ये राज्य सरकार राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के द्वारा ये नोटिफिकेशन निकाला गया है जो कि 31 तारीख को यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन इसको अभी ही इसको डाला गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन राज, राजस्थान के अंतर्गत सब health centre health and wellness centre पर कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के 6310 संविदा पद पर अभ्यर्थियों के लिए चयन हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र किए जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बताया है जो कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के द्वारा ही ये निकाला गया है, ठीक है, जिसमें कि 6310 पोस्ट है जो कि संविदा बेस पे है, आपको पता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है Official website, यहाँ पे जाके आप पूरा चेक सक, कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें अपडेट रहिए आप जब तक एग्ज़ाम आपका नहीं हो जाता है तब तक, ठीक है। यहाँ पे और आपको दिखा देती हूँ, पूरा डिटेल देख लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप, ठीक है, कि यहाँ पे पोजीशन क्या है, contractual post of the community health officer की, ठीक है। तो यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन देख सकते हैं कि बीएससी नर्सिंग इसमें चाहिए या फिर जीएनएम हो या फिर आयुर्वेदा प्रैक्टिशनर अगर बीएमएस हो तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये हम लोग देख लिए कि कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे है और क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। तो नॉर्मली जो सभी में लगती है बीएससी नर्सिंग और जीएनएम, और फिर यहाँ पे एडिशनल दिया है बीएएमएस को, ठीक है। फिर इसका रजिस्ट्रेशन देख सकते हैं, तो रजिस्ट्रेशन जो है वो राजस्थान से ही उनका नर्सिंग काउंसिल से रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, या जो एम बी एम एस वाला है उसको board of the Indian medicine Rajasthani Raj, Rajasthani Rajasthan में ये होना चाहिए, ठीक है, इसका रजिस्ट्रेशन। और इसमें ऑल इंडिया भी इसमें अप्लाई कर सकता है, इसके बारे में मैं डिटेल बताऊंगी कि कैसे इसको अप्लाई करना है करके, ठीक है। अब इसके बाद हम देख लेते हैं मैक्सिमम एज लिमिटेशन। तो एज लिमिटेशन देख लीजिए 18 से 45 ईयर्स का दिया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है, सफिशियंट है, सभी लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। इसके बाद मैक्सिमम फिक्स देख सकते हैं इसके कितना मिलेगा पेमेंट, तो पच्चीस हज़ार पर मंथ दिया जाएगा, ठीक है। ये था हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। इसके बाद हम नीचे चलते हैं एज रिलैक्सेशन देख सकते हैं तो इसमें कैटेगरी दिया है, जैसे S T, S C, O B C and M B C of Rajasthan state candidate only, उनको पाँच साल का इसमें मैक्सिमम एज रिलैक्सेशन है, ठीक है, मतलब पचास साल तक इन लोग जॉब कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है female candidate of the reserve category, उनके लिए भी पाँच साल का ही है। और female candidate of the S T, S C, O B C and M B C of Rajasthan state only, मतलब राजस्थान के लिए ही फीमेल कैंडिडेट के लिए कितना है, दस साल का, मतलब वो पचपन साल तक जॉब कर सकते हैं। उसके बाद जो विडो और डाइवर्सी है उन, उन अप टू द साठ ईयर्स तक इन लोगों के लिए और रिलैक्सेशन दिया गया है। इसके बाद है और देख लेते हैं इसके बाद एप्लीकेशन फ़ी के बारे में, जो कि नॉन रिफंडेबल है, ठीक है। एक बार अगर आप अप्लाई कर दिए तो वो रिफंड नहीं हो सकता। तो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी में देख सकते हैं कि unreserved category male and female के लिए, जनरल के लिए कितना है, चार सौ रुपये, और other backward classes O B C, M B C, creamy layers के लिए चार सौ है, अदर बैकवर्ड क्लासेस ओबीसी और एमबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए तीन सौ रुपये है, ठीक है। क्रीमी लेयर के लिए तीन चार सौ है और नॉन क्रीमी लेयर के लिए तीन सौ है। उसके बाद एससी के लिए तीन सौ है, एसटी के लिए तीन सौ है, और फिर शहरी कैटेगरी के लिए क्या है, मेल एंड फीमेल के लिए तीन सौ है, और स्पेशली जो एबल पर्सन है तो उनके लिए क्या है वो दो सौ रुपये है, ठीक है, डाइवोर्सी या विडो। ये पूरा डिटेल है एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। इसके बाद जो कैंडिडेट यहाँ पे देख सकते हैं आप नोट में कि candidate are required to deposit requisite application for fee for the applied position through the e Mitra. तो आपको एक ऐप है ई मित्रा, उसके थ्रू आपको फॉर्म को फिलअप करना है, तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा चार्ज लगेगी जो कि फिफ्टी रुपये लगेगी, ठीक है, उसको आपको पेमेंट करना पड़ेगा। और um, इसके नीचे और ये भी देख सकते हैं कि कैंडिडेट who are earlier, अगर मान लीजिए कोई अर्लियर एक बार और हुआ था सोलह पाँच दो हज़ार उन्नीस में फॉर्म फिलअप कर चुके हैं, तो अगर वो दोबारा से उनको फॉर्म फिलअप करने की ज़रूरत है लेकिन उनको फ़ीस देने की दोबारा ज़रूरत नहीं है, उनको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि deposit application fee, their application fee will be adjusted subject to submission of the receipt number and transaction ID at the time of the filling application form, ठीक है। तो यहाँ आपको ना फिर से क्या करना पड़ेगा, जो आप पहले आपको जो आ, मिला होगा जो रिसिप्ट नंबर, ठीक है, या ट्रांजेक्शन आईडी नंबर, उसको आपको फॉर्म में फिलअप करके और आपको वहाँ पे आ, आपको वहाँ पे फॉर्म को फिल करके भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बस आपको पचास रुपये लगेगा, बाकी आप लोग को एक्स्ट्रा फ़ी देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये था अदर टर्म्स एंड कंडीशन। तो अदर टर्म्स एंड कंडीशन में हमको क्या करना पड़ेगा, जो कैंडिडेट इसमें all India candidate can apply कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसके लिए ये है कि जो राजस्थान से अदर स्टेट से हैं, ठीक है, वहाँ से राजस्थान से नहीं है, जैसे मान लीजिए छत्तीसगढ़ हो गया, यूपी, एमपी, जहाँ से भी हैं, तो उनको क्या करना पड़ेगा, अपना जो रजिस्ट्रेशन है उनको कन्वर्ट करवाना पड़ेगा राजस्थान नर्सिंग काउंसिल से, ठीक है। फिर उसके बाद जो उनको क्या करना पड़ेगा, उसको वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा उस सर्टिफिकेट के साथ उनको अपना फॉर्म को अटैच करके। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो उनका जो वेरिफिकेशन है वो कैंसिल हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक और कंडीशन यहाँ पे दिया गया है कि candidate have more than two children born on the after the one six two thousand twenty और not eligible for the contractual post of the C H O, ठीक है। तो अगर अगर मान लीजिए किसी भी कैंडिडेट का दो बच्चा है, वो भी आफ्टर द 2002, ठीक है, एक छः दो हज़ार दो के बाद अगर उनका कोई बच्चा है, दो बच्चे हैं, तो उनको एलिजिबल नहीं है इस कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट के लिए, ठीक है। इसके बाद क्या है, सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन होगा। वेरिफिकेशन के बाद उनका क्या होगा, उनको सिक्स मंथ का ट्रेनिंग दिया जाएगा, ठीक है। सिक्स मंथ के ट्रेनिंग के बाद अगर if the candidate is not successful, अगर सक्सेसफुल नहीं होता है उस कंडीशन में क्या करना है, उसको फर्स्ट अटेम्प्ट में अगर नहीं होता तो उसको सेकंड अटेम्प्ट भी कराया जाएगा, अपॉर्चुनिटी दिया जाएगा। और अगर वो क्या होता है, अगर क्वालिफाई कर लेता है तो फिर उसको फिर पोस्टिंग दिया जाएगा, ठीक है। हाँ, और ये भी है कि अगर सेकंड सेकंड अपॉर्चुनिटी में भी वो क्वालिफाइड नहीं कर पाता है तो उसको फिर क्या किया जाएगा, वो एलिजिबल नहीं है इस सी एच ओ पोस्ट के लिए। इसके बाद ये भी है कि यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाला आपका एग्जाम, रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, जो कि सभी एग्जाम में नॉर्मली होता है। और यहाँ पे आप जितना भी रिटर्न एग्जामिनेशन का पूरा इन्फॉर्मेशन, डेट, टाइम, वेन्यू वगैरह पूरा गाइडलाइंस आपके Official website पे आ जाएगा, उसको आप आपको चेक करते रहना है, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप चाहें तो इसको और देख सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन पे डाल दूँगी, तो आप इसको चेक कर सकते हैं, या फिर Official website पे आप जो यहाँ दिख रहा है official website W W W Raj Swasthya dot in dot N I C dot in में आप जाके पूरा इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। और ये भी देख लीजिए कि इसका लास्ट डेट जो कब है, सोलह सितंबर 2020 में ये लास्ट डेट है, अच्छे से याद रखिएगा। और दो तारीख आज से ही स्टार्ट हो गया फॉर्म फिलअप होने के लिए, तो जाइए और फॉर्म भरिए, ठीक है। और यहाँ पे पूरा आपका पोस्ट का दिया गया है, post of the community health worker officer के लिए, ठीक है, कितना कितना पोस्ट है वो पूरा दिया गया है, ठीक है। जनरल के लिए 521 total post जो एक हज़ार इकतालीस है, जिसमें कि जनरल के लिए 521, फीमेल के लिए पूरा आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो ये था दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।